आपसे सबसे पहले हम जानना चाहेंगे क्योंकि एक जून सातवां चरण जो होगा उसमें हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने हैं, बाई इलेक्शन भी और लोकसभा के भी। सबसे पहले तो तैयारियाँ क्या कुछ हैं और किस हद का जो किस हद तक जो इंतज़ाम है चुनाव के लिए वो प्रदेश निर्वाचन आयोग की तरफ से किए गए हैं?
आपने बिल्कुल सही कहा कि जब हम वोट देने जाते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमने बटन दबाया और काम ख़त्म हो गया। लेकिन ये प्रक्रिया को अंजाम देने में लगभग छः महीने पहले जो है वो चुनाव आयोग की तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। इसमें जो हमारी सबसे पहले तो जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हैं उसमें हम फर्स्ट लेवल चेकिंग करते हैं और फिर उनको सेफ हाउसेज में रखते हैं। वो प्रक्रिया हमारी पूरी हो गई है, इंक्लूडिंग जो हमारे सिक्स बाई इलेक्शंस हो रहे हैं असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के लिए, उनका भी वो प्रक्रिया पूरी हो गई है। हमने एक राउंड जो अनाउंसमेंट से पहले ई वी एम्स की ट्रेनिंग और अवेयरनेस का किया था, जिसमें कि ई वी एम्स जो हैं हमने एक प्रोटोकॉल के हिसाब से सभी पोलिंग स्टेशंस और सभी इम्पोर्टेंट जगह पर डिस्प्ले की थी और लोगों को उसके बारे में अवेयर कराया था। उसके अलावा जो हमारे जो फिक्स्ड सेंटर्स हैं सब डिविजनल हेडक्वार्टर्स पे, वहाँ पे भी वो रखे गए थे।
चुनाव के दौर में सबसे महत्वपूर्ण निर्वाचन आयोग की तरफ से जो कोशिश रहती है वो ये रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने मत का इस्तेमाल करें, वोटिंग राइट का इस्तेमाल करें, क्योंकि वोटिंग राइट सबसे इंपॉर्टेंट राइट एक सिटीज़न के लिए, एक नागरिक के लिए रहता है। तो इस बार के इन चुनावों के लिए क्या कुछ तैयारियाँ, क्या कुछ अभियान या कैंपेन या कोशिशें या स्टेप्स आपकी तरफ से उठाए जा रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाहर आएँ, अपने वोट का इस्तेमाल करें और वोटिंग टर्नआउट जो पिछले लोकसभा चुनाव में बहत्तर फीसदी के आसपास हिमाचल में था उसे और ज़्यादा बढ़ाया जाए और ज़्यादा उसे पीक पे पहुँचाया जाए?
जी डेफिनेटली जो हमारा पिछली लोकसभा चुनाव में वोटर टर्नआउट था, आपने बताया 72.42 परसेंट ही था, और विधानसभा इलेक्शंस जो अभी हमारे 2022 में हुए थे उसमें 76 परसेंट था। तो हमारा पहला लक्ष्य तो ये है कि ये जो गैप है लोकसभा और विधानसभा इलेक्शंस के वोटर टर्नआउट में ये ना हो, और जिस तरह से लोग विधानसभा इलेक्शन में बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करते हैं उसी तरह से लोकसभा में भी करें। इसके लिए हम लोगों ने डिफरेंट स्टेप्स उठाए हैं। हम मुख्यतः हम लोगों ने तीन एरियाज़ पे हम फोकस कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा जनरल अवेयरनेस तो ऑफ कोर्स चल ही रहा है, लेकिन हम तीन एरियाज़ में फोकस कर रहे हैं। एक तो हमने लॉन्च किया मिशन 414। ये हमने 414 ऐसे पोलिंग स्टेशंस की पहचान की है जिसमें पिछली बार जो वोटर टर्नआउट था 60 परसेंट से कम था। सो इनमें हम लोग विशेष रूप से फोकस कर रहे हैं लोकल लेवल पे, पोलिंग स्टेशन लेवल पे। दूसरा हमने एक 22 going to 72 campaign launch किया है। तो हमने 22 ऐसी असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज आइडेंटिफाई किए हैं या असेंबली सेगमेंट्स आइडेंटिफाई किए हैं जिनमें वोटर टर्नआउट 70 से कम था।
जबकि हमारा स्टेट एवरेज 72 था। तो हमारा लक्ष्य है कि एटलीस्ट उनको हम 72 या पिछली बार के एवरेज तक पहुंचाएँ। इसमें कॉन्स्टिट्यूएंसीज में 60 टू 70 वोटर टर्नआउट था पहले, तो 22 ये हैं और उसके अलावा एट कॉन्स्टिट्यूएंसीज ऐसी आइडेंटिफाई की हैं जहाँ पे महिलाओं का वोटर टर्नआउट पुरुषों के मुकाबले कम था। तो इनमें विशेष जो प्रयास किए जा रहे हैं महिलाओं को टारगेट करते हुए।